हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए खूबसूरत सा बेबी शू लेकर आई हूँ। ये शूज़ तीन महीने से लेके छः महीने के बच्चे को इजीली आ जाएंगे और ये शू बनाने बहुत ही आसान है और ये देखिए बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तीन से छः महीने के बच्चे के लिए हमने ये उनचास फंदे लिए हैं, फोर्टी नाइन स्टिचेस लिए हैं। फंदे हमने लूज़ ही डालने हैं। फंदे डालकर देखिए हमने पहली सिलाई, ये हमारी रॉन्ग साइड है, उल्टी साइड, ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। ये सारे फंदों को हम पर्ल वाइज बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए, राइट साइड। अब राइट साइड से भी हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। आखिर का एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब फिर हम उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड, पहला फंदा हम उतार लेंगे और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करते जाएंगे और ये हम धारियाँ बनाएंगे। ये हमारे शू का बेस बनकर तैयार हो गया है। ऐसे करके हमने एक, दो, तीन, चार, ये चार धारियाँ बनाई हैं। ये टोटल हमने नौ सिलाइयाँ बुनाई की हैं। अब हम शू का मिडल पार्ट बनाएंगे, बीच का भाग बनाएंगे। तो वो कैसे बनाना है, हमने इनको फंदों को तीन भागों में बांटेंगे। सत्रह सत्रह फंदे हमारे दोनों साइड होंगे, बीच में हमारे पंद्रह फंदे होंगे। तो पहले हम सत्रह फंदे बुनाई करेंगे और ये हमारी सीधी साइड है, राइट साइड। पहला फंदा उतार लेंगे, इसको एक काउंट करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, अब छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके बाकी बचे सत्रह फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। उल्टी साइड से हमने ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब फिर हम सीधी साइड आ गए। अब फिर हम सत्रह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। ये देखिए, हाँ, यहाँ पर अब हमारी ये फली सी हमें दिखाई देनी शुरू कर दी, जहाँ पर हमने बिना बुने वाला फंदा उतारा था और उल्टी साइड से हमने ये सारे फंदों को उल्टा ही बुनाई किया था। और फिर से हमने सत्रह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, इसको हम एक काउंट कर लेंगे। ये देखिए, ये बिना बुने वाला फंदा आ गया। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके छह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। फिर धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके छह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। फिर धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके सत्रह फंदे उल्टे बुनाई कर देंगे।
अब हम रॉन्ग साइड आ गए, उल्टी साइड। उल्टी साइड से हमने सभी फंदों को उल्टा बुनाई करना है। बिना बुने वाले फंदे भी उल्टे ही बुनाई करेंगे। और फिर देखिए हम सीधी साइड आ गए। फिर से हमने सत्रह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर छः फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, आखिर के सत्रह फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे। अब हम ऐसे ही इसको बनाते जाएंगे और ये हमारे शू का मिडिल पार्ट बन जाएगा। अब मैं आपको इतना ये कंप्लीट करके बताती हूँ। ये हमारे शू का मिडिल पार्ट भी बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ से धारियाँ गिनेंगे। देखिए पहले हमने एक, दो, तीन, चार, चार धारियाँ बनाई थी। अब यहाँ से हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये सात धारियाँ हमने बना ली हैं। और ये ये भी अगर हम काउंट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और ये टोटल हमने देखिए पंद्रह सलाइयाँ बुनाई की हैं। अब हम आगे कैसे बनाएंगे मैं आपको बताती हूँ। ये हमारी सीधी साइड है, तो सीधी साइड से अब हमने ये पहले सत्रह फंदे उल्टे बुनाई कर देंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके अब ये बीच में हमारे छह फंदे हैं, ये पहले दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे हम सिंपल उल्टे बुनाई करेंगे, फिर ये दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे और ये हम उल्टा ही बुनाई करेंगे, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए ये हमारी सीधी फली आ गई, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर से ये बीच के छह फंदे आगे, तो दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, फिर दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए ये हमारी सीधी फली आ गई, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, बाकी बचे हमारे फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे।
अब हम उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने कोई फंदा नहीं घटाना और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। और फिर हम सीधी साइड आ गए, राइट साइड। फिर हम ये सत्रह फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे और बीच में हमारे चार फंदे उल्टे हैं तो ये दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे। फिर नेक्स्ट दो फंदों का भी हम एक फंदा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, ये फली आ गई, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, ये बीच के चार फंदे उल्टे आगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट दो फंदों का भी हम एक फंदा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, ये देखिए फली आ गई, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हम बाकी बचे हमारे फंदे उल्टे बुनाई कर देंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से कोई फंदा नहीं घटाएंगे और ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई कर देंगे। और फिर हम सीधी साइड आ गए, फिर से हम फंदे घटाएंगे, ये सत्रह फंदे उल्टे बुनाई कर देंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, ये देखिए फली वाला फंदा, धागा आगे करके ये बीच में हमारे दो फंदे उल्टे हैं, दोनों फंदों को हम एक फंदा बनाएंगे और उल्टा बुनाई करेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके फिर दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा आगे करके ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए, रॉन्ग साइड से हम सारी सिलाई उल्टी बुनाई कर देंगे।
फिर हम सीधी साइड आ गए। अब ध्यान से देखिए, फिर हमने ये सत्रह फंदे उल्टे बुनाई करने हैं। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करेंगे। अब ये बीच में हमारे एक, दो, तीन, ये तीनों फंदों को हमने ऐसे इकट्ठा बुनाई करना है और ये हम उल्टा बुनाई करेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। फिर धागा आगे करके बाकी बचे हम सारे फंदे उल्टे बुनाई कर देंगे। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए, रॉन्ग साइड से हम सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। अब ये हमारा शू का मिडिल पार्ट कंप्लीट हो गया है और अब हम ये अपर पार्ट बनाएंगे, तो वो कैसे बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। अब हमने पहला फंदा उतार लिया, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं सेम वैसे अब हम शू का अपर पार्ट बनाएंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। अब ये सारी सिलाई हम ऐसे बुनाई करेंगे। अब हमने कोई फंदा नहीं घटाना। ये देखिए, ये हमारा फली वाला फंदा आ गया, ये हमने हमारा सीधा आ गया, बीच का फंदा हमारा उल्टा आ गया, फिर ये फली वाला फंदा हमारा सीधा आ गया।
ये सारी सिलाई हम ऐसे ही उल्टा सीधा बुनाई करते जाएंगे।
अब हम ये उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से जो फंदे हमने पहले सीधे बुनाई किए थे अब वो उल्टे बुनाई करेंगे और जो उल्टे किए थे वो सीधे बुनाई करेंगे। ये, ये फंदा हमने सीधा बुनाई किया था, अब ये हम उल्टा बुनाई करेंगे।
एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब हम ऐसे ही ये बुनाई करते जाएंगे। अब हम सीधी साइड से भी ऐसे ही बुनाई करेंगे। जो फंदा जैसा दिखाई दे रहा है हमने वैसे ही उसको बुनाई करना है। और ये हम ऊपर का रिब का पार्ट बनाएंगे। अब ये हमारे शू का रिब का पार्ट कंप्लीट हो गया, बॉर्डर का पार्ट कंप्लीट हो गया। ऐसे करके हमने ये तकरीबन 22 सलाइयाँ बनाई हैं। अब हम उल्टी साइड से सारे फंदों को बंद करेंगे। तो हमने ये देखिए, ये उल्टी साइड से हमने ये दो फंदों का एक बनाना है। फिर इस फंदे को हम सिलाई पे लेंगे, फिर दो फंदों का एक बनाएंगे। फिर से हमने इस फंदे को सिलाई पे लिया, दो फंदों का एक बनाया। अब ऐसे ही हमने ये सारे फंदों को बंद करेंगे। अब हम यहाँ से इस धागे को काट देंगे। और इसको यहाँ से हम पक्का कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया। ये देखिए, ये सीधी साइड हमारी ऊपर की तरफ है। अब ये उल्टी साइड हो गई हमारी ऊपर की तरफ। अब हम शू की सिलाई करेंगे। तो हम इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे।
अब हम ये वाला पार्ट सिलाई करेंगे। और ये एक्स्ट्रा धागा हम अंदर की तरफ कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया। अब मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ। ऐसे ये खूबसूरत से शू आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।